बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Student maximum likelihood estimator for exponential distribution के लिए आज हम सॉल्व करेंगे। For the Bernoulli distribution, binomial distribution और तमाम डिस्ट्रीब्यूशन जो हमने प्रीवियस पढ़ चुके हैं उनके लिए हम डिस्क्राइब कर चुके हैं। अब नेक्स्ट मैं पढ़ाऊंगी कि maximum likelihood estimator for expand exponential distribution के लिए क्या होती है। स्टूडेंट डिस्ट्रीब्यूशन कुछ भी आ जाए आपके पास मैक्सिमम लाइक्लीहुड estimator के टू स्टेप्स होते हैं। एक तो आपने क्या करना होता है कि जब भी आपके पास डिस्ट्रीब्यूशन आ जाती है आपने फर्स्ट ऑफ ऑल क्या लेना होता है, नेचुरल लॉगरिथम रहता है। सेकेंड स्टेप में आपने क्या करना होता है, उसी नेचुरल लॉगरिथम का आपने क्या लेना होता है, डेरिवेशन लेनी होती है। इसी तरह आपके पास ये सॉल्व हो जाता है मैक्सिमम लाइक्लीहुड estimator. अच्छा, अगर आपको क्वेश्चंस गिवन हो फॉर the exponential distribution के लिए, जैसे कि मैं आपको बताती हूँ कि assume that the random variable x has the exponential distribution. Functions आपको क्वेश्चन में गिवन होगा, फंक्शन आपके पास क्या है, theta is given and theta is equals to e minus theta x, ठीक है। The sample mean हमारे पास जो गिवन है, where theta is the parameter of distribution, use the method of M L to estimate theta. हमारे पास क्या है, थीटा हमने फाइंड करने के लिए करना है। अच्छा स्टूडेंट, फर्स्ट ऑफ ऑल देखिए नेचुरल, uh, हम पहले नेचुरल लॉग से पहले अपने uh, जो हमारे पास फंक्शंस है उसको ट्रू करें, क्योंकि हमारे पास n number of n numbers तक जाएगा, एन नंबर्स ऑफ वैल्यूज़ तक जो एक्सपेरिमेंट है इस परफॉर्म्ड हो रहे हैं। तो हमने क्या करना है इसके लिए कि जो हमारे पास थीटा है, थीटा अब कहाँ तक जाएगा, एन नंबर ऑफ वैल्यूज़ तक जाएगा, क्योंकि एन नंबर्स ऑफ एक्सपेरिमेंट तक परफॉर्म हो रहे हैं। इसी तरह हमारे पास क्या आ गई है जो वैल्यूज़ थीटा, थीटा एंड हमारे पास जो एक्स की वैल्यूज़ हैं वो क्या हो जाएंगी, सम ऑफ एक्स आ जाएंगी। स्टूडेंट मैं आपको अगेन बता रही हूँ, अगर तो वन एक्सपेरिमेंट नंबर आपके पास हो तो फिर आपको सिंपल यही फंक्शन चल जाता है। अब वो कह रहे हैं कि आपके पास जो experiment are perform by the n numbers of time, जब एन नंबर्स ऑफ टाइम कह रहे हैं तो it's mean कि आपने थीटा जो है वो एन नंबर ऑफ टाइम तक लेना है, एन आप ले रहे हो e minus theta and summation x, क्योंकि हमारे पास जो एक्स है वो गिवन होंगे x one x two and so on x n तक गिवन होंगे, तो हम लिख देते हैं सम ऑफ द एक्स के तमाम एक्स को हमने इंक्लूड कर लिया। अब टू स्टेप्स जो हमारे पास थे, फर्स्ट ऑफ ऑल हमारे पास क्या स्टेप था कि we are taking the natural logarithm, हमने क्या लेना है, नेचुरल लॉगरिथम लेना है, एंड we get, और हमें क्या उससे मिलेगा, natural log L theta is equals to, अब देखें यहाँ मेरे पास आ गया natural log of n plus natural log of e theta and summation of x. Student जब भी आप नेचुरल लॉग लेते हो तो आपके पास क्या एक रूल होता है कि जब भी आप मल्टीप्लाई अगर दो वैल्यूज़ हो रही हैं तो उसमें जो आपके पास आएंगे वो सम में आ जाएंगी, ठीक है, वो प्लस में आ जाएंगी। अगर डिवाइड हो रही होती तो आप माइनस में वैल्यूज़ को लिखते। अब यहाँ हमारे पास मल्टीप्लाई हो रही थी, मैंने सम में लिख दिया। अब हमने क्या करना है कि सेकेंड रूल हमारे पास ये होता है लॉग का कि जब आपके पास पावर हो तो पावर पहले आ जाती है और आप इसको लिख दो नेचुरल दिस, एन को हम पावर थी ना पहले ले आए, प्लस यहाँ भी पावर को हम पहले ले आएंगे, हमारे पास क्या है minus theta summation of x and log of e.
अब ये हमारे पास क्या हो जाता है, इज इक्वल्स टू वन के इक्वल होता है। आपको पता है कि नेचुरल लॉग हमारे पास किसके इक्वल होता है, वन के, तो कैंसिल आउट हो गया, हट गया, तो हमारे पास जो वैल्यूज़ रह गई हैं वो हमारे पास theta minus theta and summation of x plus minus minus, तो ये आ गया। सेकंड जो हमारे पास काम होता है वो होता है टेकिंग द डेरिवेशन। हमने क्या लेनी होती है, डेरिवेशन लेनी होती है, और उससे फिर हमें क्या मिलता है हमने वो देखना है। अब स्टूडेंट जब मैं डेरिवेशन लूँगी तो मेरे पास क्या आ जाएगा, लॉग ऑफ थीटा डेरिवेशन जो आप ले रहे हो, ठीक है, वो आपके पास क्या आ गई है, एल थीटा डेरिवेशन इसकी, एंड यहाँ जो मैं डेरिवेशन ले रही हूँ थीटा के हिसाब से n log of theta minus, फिर मेरे पास क्या आगे है <clears throat> derivation of theta and theta and summation of x. अब स्टूडेंट डेरिवेशन जब मैं लूँगी तो उसके लिए मुझे क्या करना है, यहाँ आप एक नज़र देख लें कि आपने नेचुरल लॉगरिथम किस तरीके से लिया है, फिर मैं आगे आपको डेरिवेशन जो है वो सॉल्व करके बताती हूँ कि आपने डेरिवेशन लेते हुए किस चीज़ों को माइंड में रखना है और आपके पास ये क्या आएगा, तो ये भी मैं आपको एक्सप्लेन कर देती हूँ। देखें अब हमने लेनी है डेरिवेशन। डेरिवेशन जब आप लोगे तो एन हमारे पास कांस्टेंट है, एन हमारे पास क्या आ जाएगा, बाहर आ जाएगा। एंड हम नेचुरल लॉग ऑफ थीटा की जब डेरिवेशन लेते हैं तो वो वन बाय थीटा आता है, तो मैं लिख देती हूँ वन बाय थीटा, मैंने लिख दिया माइनस। अब देखिए यहाँ हमारे पास समेशन ऑफ एक्स जो है बाहर आ जाएगा, बाकी हमारे पास रह गया d theta and d theta, तो ये कैंसिल आउट हो गया, इक्वल्स टू वन के इक्वल होते हैं तो वन लिखने की ज़रूरत नहीं है। देन हमने इक्वेट करना है इक्वेटिंग विद ज़ीरो, ठीक है, इक्वेटिंग विद ज़ीरो। अपना जो आ, हमारे पास ये जो वैल्यूज़ आई हैं इसको इक्वेट कर देते हैं विद ज़ीरो के, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, दिस वन। अब आपने इसे सॉल्व करना है कैसे स्टूडेंट कि यहाँ मेरे पास माइनस के मैं दूसरी साइड पे इस वैल्यूज़ को ले जाऊँगी तो मेरे पास क्या आ जाएगा, समेशन ऑफ एक्स। मुझे तो रिक्वायर्ड है फॉर द थीटा के लिए, तो मैं क्या कर लेती हूँ, थीटा को ऊपर ले जाती हूँ, ठीक है, और इसकी जगह ये एक्सचेंज कर लेती हूँ, जगह एक्सचेंज कर लेती हूँ, तो मेरे पास क्या आ जाएगा, n summation of x n is equals to theta, यहाँ तक आ गया। अब स्टूडेंट मुझे क्या चाहिए वैल्यूज़, अगर मैं एन को भी नीचे ले आऊँ, फॉर एग्जांपल मेरे पास ये थीटा है और मैं एन को नीचे लेके आ रही हूँ, तो summation of x and n, तो वन बाय एक्स बार जो है ये क्या आ गया है, थीटा का maximum likelihood estimator for the exponential distribution के लिए आ गया। स्टूडेंट ये एक नज़र देख लें ताकि आपको समझ में आ जाए कि हमने यहाँ से प्रोसेस क्या किया है। मैं अगेन बता रही हूँ कि student maximum likelihood for the exponential distribution जब आप सॉल्व कर रहे होते हो, आपको क्वेश्चन में फंक्शंस गिवन होता है। जब आपको फंक्शंस गिवन होता है, अगर तो वो कह रहे हैं कि one number of experiment is perform, तो आपने फंक्शंस को चेंज नहीं करना। When we are they when they are saying that n number of experiment are perform, then you can change your functions, तो फिर आप उस फंक्शंस को चेंज करोगे। जैसे कि थीटा एन, थीटा है तो हम थीटा एन लिखेंगे, इसकी पावर एन कर देंगे क्योंकि n number of experiment are perform. इसी तरह हमारे पास एक्स है तो समेशन ऑफ एक्स हो जाएगी क्योंकि जितनी भी एक्स वैल्यूज़ है उनका हम सम ले लेंगे।
बाकी आपने जब भी मैक्सिमम लाइकलीहुड एक्सपेरिमेंट का क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो, मैंने आपको पहले भी बताया आपने टू स्टेप्स करने हैं। फर्स्ट में आपने नेचुरल लॉग लेना है एंड सेकंड में आपने डेरिवेशन ले लेनी है। ये दो स्टेप अगर आप सही तरीके से कर लेते हो तो आपको वैल्यूज़ जो है ठीक हो जाएगी। और तीसरे में अगर आपके पास जो वैल्यूज़ आ रही है आप उसे इक्वेट कर लो विद जीरो एंड उसको सॉल्व कर लो तो आपके पास आंसर आ जाता है। आई होप स्टूडेंट आपको मेरा लेक्चर पसंद आया होगा। अगर फिर भी इसमें किसी किस्म की कन्फ्यूजन है या कहीं से आपको समझ नहीं आया, आप मुझसे कमेंट्स में पूछ सकते हो, इंशाल्लाह मैं आपको रिप्लाई करूँगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट आज का जो हमारा लेक्चर है वो मैक्सिमम लाइकलीहुड estimator पे ही है, बट वो है फॉर the poisson distribution के लिए। अब हमारे पास अगर एग्जांपल आ जाती है फॉर the poisson distribution के लिए कि let x one x two x n denote the random sample of Poisson distribution, हमारे पास फंक्शन गिवन होता है क्वेश्चन में भी और आपको poisson distribution का फंक्शन पता भी है क्योंकि हम प्रीवियस पढ़ चुके हैं। Lambda x and x factorial, मैं इसको अगेन सही करके लिख देती हूँ ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना रहे दिखने में भी। Lambda, lambda x and x factorial, और यहाँ वो बता रहे हैं क्वेश्चन में कि एक्स आपके पास zero one two three so on. Find the maximum estimator for the lambda. Lambda के लिए आपने क्या फाइंड करना है, estimator और मैक्सिमम लाइकलीहुड estimator जो है वो फाइंड करना है। अच्छा स्टूडेंट ये बड़ा ही ईजी है, दिखने में तो बड़ा मुश्किल लग रहा होता है, जब आप सॉल्व करोगे तो टू या थ्री मिनट्स का आपके पास ये क्या आ जाता है, क्वेश्चन आ जाता है। अच्छा स्टूडेंट इसमें आपने क्या बताना है, देखिए हमने एन नंबर्स ऑफ तक जाना है, ठीक है। तो सबसे पहले तो हम इसको बनाते हैं एन नंबर्स तक कि ये हमारे पास बनेगा क्या। Sorry, we are using for theta, theta हम यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। और हमारे पास क्या आ जाएगा, ई माइनस, अच्छा माइनस, अब ये लिम्डा जो है ये कहाँ एन नंबर्स ऑफ तक जा रहा है, तो मैं साथ एन नंबर ऑफ लिम्डा लगा रही हूँ। इसी तरह लिम्डा ऑफ एक्स की जगह मेरे पास क्या आ जाएगा, समेशन ऑफ एक्स आ जाएगा, सम ऑफ द एक्स आएगा, because we are taking for the n numbers of values. आपको मैंने पहले भी कहा है कि अगर वन एक्सपेरिमेंट के लिए होता तब तो ये ठीक था, अगर एन नंबर्स ऑफ तक जा रहा है तो लिम्डा जो है वो भी एन नंबर्स ऑफ तक जा रहा है, एक्स जो है वो हमारे पास सम हो जाता है तो वो समेशन ऑफ एक्स है, एंड एक्स फैक्टोरियल जो है वो हमारे पास x one factorial, x two factorial and so on हमारे पास कहाँ तक जाएगा, एक्स एन फैक्टोरियल। अब स्टूडेंट हमारे पास टू स्टेप्स होते हैं। एक तो आपने पहले स्टेप में क्या लेना होता है, natural logarithm, taking the natural logarithm, और सेकंड में आपने क्या लेना होता है, डेरिवेशन लेनी होती है। तो मैंने अगर फर्स्ट इसका लॉग लिया है तो मेरे पास जो आएगी वैल्यूज़ वो क्या आएगी, L theta एंड यहाँ मेरे पास क्या आएंगी वैल्यूज़, मेरे पास जी आएंगी minus n lambda and log of E and plus, यहाँ मेरे पास क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा क्योंकि ये मल्टीप्लाई हो रहा है, तो मेरे पास पावर पहले आ जाएगी natural log of lambda minus, अब मेरे पास क्या आएगा, माइनस आएगा क्योंकि जब आपके पास नेचुरल लॉग ले रहे हो अगर तो मल्टीप्लाई में कोई वैल्यूज़ हैं तो वो आपस में प्लस होंगी, अगर मेरे पास वो डिवीजन में हैं तो वो माइनस होंगी, तभी मैंने ये लिखा है माइनस। माइनस लॉग ऑफ मेरे पास क्या आएगा, एक्स वन का factorial minus log of so and x n का फैक्टोरियल। अब मेरे पास ये वैल्यूज़ कैसे सॉल्व होंगी, देखिए स्टूडेंट ये माइनस एन लिम्डा आ जाएगा और ये इससे कैंसिल आउट होके हमारे पास क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा, plus summation of x and lambda of x हमारे पास आ जाएगा, क्या है, लिम्डा ऑफ एल, और यहाँ मेरे पास ये जो है ये ज़ीरो के इक्वल आ जाता है तो ये मैं ज़ीरो लिख दूँगी, और मेरे पास जो बाकी रिमेनिंग थिंग है वो ये है, तो ये मेरे पास जो है वैल्यूज़ आ गई हैं। अच्छा स्टूडेंट सेकेंड स्टेप हमारे पास क्या होता था, taking the derivation and we get, हाँ सेकेंड स्टेप में हम क्या लेंगे, डेरिवेशन लेंगे और we get हमारे पास क्या हासिल होगा। अब जब हम लेंगे डेरिवेशन तो हमारे पास लिम्डा के हिसाब से लेने हैं तो माइनस एन एंड ये जो लिम्डा के हिसाब से मैं लूँगी तो it's equals to one plus summation of x, lambda के हिसाब से डेरिवेशन लूँगी वन बाई लिम्डा एंड यहाँ भी क्या आ जाएगा वन। तो मेरे पास जो वैल्यूज़ मुझे मिल जाएंगी, यहाँ से मैं रेज कर रही हूँ स्टूडेंट, जो मेरे पास वैल्यूज़ मिल जाएंगी वो मुझे क्या मिलेंगी, minus n plus summation of x and lambda, this one, ठीक है। अब स्टूडेंट हम इक्वेट कर लेंगे इज इक्वल्स टू ज़ीरो के, इज इक्वल्स टू ज़ीरो के इक्वेट कर लिया तो मेरे पास जो वैल्यूज़ आएंगी वो क्या आएंगी, मैं अब वैल्यूज़ जो लिखूंगी वो मेरे पास आ जाएंगी जी। अगर मैं देखूं कि summation of x and lambda and ये माइनस है दूसरी साइड पे जाके क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। अब मुझे तो वैल्यू चाहिए थी लिम्डा की, तो मैं लिम्डा को ऊपर ले जाऊंगी एंड जो नंबर ऑफ साइज है उसको नीचे ले आऊँगी, तो मेरे पास summation of x and n is equals to lambda, तो lambda is equals to x bar. तो ये इसका हमारे पास क्या आ गया है, maximum likelihood estimator for the Poisson distribution के लिए आपका सैम्पल मीन जो है आ गया है और ये सॉल्व हो गया है। ये स्टूडेंट आपके लिए अगर मैक्सिमम लाइक्लीहुड estimator का question for the Poisson distribution है तो आपने ऐसे सॉल्व करना है। सिर्फ स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम कहाँ से होता है कि जो ये वैल्यूज़ मैंने लिखी है ना, यहाँ से प्रॉब्लम कि ई की वैल्यू हमने क्या ली है, माइनस लिम्डा की जगह हमने क्या लगा दी एन, क्योंकि हम एन नंबर ऑफ एक्सपेरिमेंट तक परफॉर्म कर रहे हैं। एंड लिम्डा हमारे पास क्या हो जाएगा, समेशन ऑफ एक्स आ जाएगा। इसी तरह एक्स फैक्टोरियल ओपन करेंगे, सिंपली इनका लॉग लेना है, डेरिवेशन लेनी है। जब भी आप मैक्सिमम लाइक्लीहुड estimator का क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो, आप पहले लॉग लो, डेरिवेशन लो, लॉग पहले नेचुरल लॉग लो, फिर उसकी डेरिवेशन ले लो और सिंपल आपका क्वेश्चन जो है वो सॉल्व हो जाता है। यही चीज़ मैंने इस क्वेश्चन में किया। I hope student आपको पसंद आया होगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट जो है Exponential Distribution के लिए भी मैं आपको सॉल्व करके बताऊंगी कि अगर maximum likelihood for the Poisson distribution जैसे हमने सॉल्व किया है, अगर मैक्सिमम लाइक्लीहुड estimator का क्वेश्चन आ जाता है फॉर the Exponential Distribution के लिए, उसके लिए आपने क्या करना है। I think student आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टूडेंट आज का जो हमारा टॉपिक है वो हमारे पास है maximum likelihood estimator for the Bernoulli distribution. कि मैक्सिमम लाइकलीहुड estimate जो हम पढ़ रहे थे, एग्जांपल कर रहे थे फॉर द बर्नौली डिस्ट्रीब्यूशन क्या है। अब हमारे पास स्टूडेंट जो क्वेश्चन है, अगर इसका जो क्वेश्चन आ जाता है बर्नौली डिस्ट्रीब्यूशन का for the maximum likelihood estimator के लिए, वो आपके पास क्या होता है कि let S X one X two X N, मतलब कहाँ तक number of random sample size जो है वो इज इक्वल्स टू एन है, taken from the Bernoulli distribution and function is also given. Function हमें बर्नौली डिस्ट्रीब्यूशन का जो है वो गिवन होगा क्वेश्चन में। ऐसे क्वेश्चन आपके आते हैं, फंक्शन आपको ऑलरेडी गिवन होते हैं और उन्होंने बता दिया कि हमारे पास एंड बर्नौली डिस्ट्रीब्यूशन की आपको लिमिट्स का तो पता है ज़ीरो टू वन होती है, ठीक है, तो ये भी हमारे पास हो गया। अच्छा, find the maximum likelihood estimator for P. जब आपको लिमिट ऐसे गिवन होगी तो आपको खुद ब खुद अंदाज़ा हो जाएगा this one is the Bernoulli distribution. अब लाइकलीहुड डिस्ट्रीब्यूशन क्या है स्टूडेंट, सेम हमने कितने तक करना है, एन नंबर्स, वही टू स्टेप्स हैं, बट आपने जो माइंड में रखना है वो एन नंबर्स तक। अब देखिए मैं पहले आपको करवाती हूँ कि एन नंबर्स तक कहाँ होगा। लाइकलीहुड estimator के लिए आप क्या यूज़ कर रहे होते हो, पी यूज़ कर रहे होते हैं। फिर हमारे पास जो डिस्ट्रीब्यूशन जा रही है वो वन से लेकर हमारे पास क्या है N, and P X and Q one minus X है। अब स्टूडेंट मैं इसी को चेंज करती हूँ तो मेरे पास क्या आएगा, पी प्रोबेबिलिटी एक्स अब मेरे पास नहीं है, हम कह रहे हैं एन नंबर्स ऑफ द जा रहे हैं तो हम समेशन ऑफ एक्स लिखेंगे, मतलब इन तमाम एक्स का हम क्या कर लेंगे, सम कर लेंगे। इसी तरह क्यू की जगह प्रोबेबिलिटी ऑफ फेलियर है, क्यू को मैं अगर लिखना चाहूँ वन माइनस पी, तो ये मेरे पास इसका, हम यही कहते हैं ना कि क्यू जो इक्वल होता है वन माइनस पी की इक्वल होता है। और अब मेरे पास एन, मैंने जाना है N numbers of experimenter, not one, ठीक है, तो मैं इसको चेंज कर दूंगी एन में, एन माइनस एक्स की जगह मैं क्या लिख दूंगी, समेशन ऑफ एक्स। बस यहाँ तक आपने माइंड में रखना था। और हमारे पास यहाँ क्या है, मैक्सिमम लाइकलीहुड estimate. अब वही टू स्टेप्स, पहले आपने क्या लेना है, लॉग लेना है, नेचुरल लॉग, ठीक है। जब नेचुरल लॉग लोगे तो आपके पास क्या वैल्यूज़ आएंगी मैं वो लिखने लगी हूँ। नेचुरल लॉग हमारे पास क्या आ जाएगा, L N P is equals to, हमारे पास यहाँ देखें ये मल्टीप्लाई है प्लस होगा, पावर लॉग से पहले आ जाएंगी, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि लॉग आप जब भी लेते हो नेचुरल लॉग तो जो पावर्स होती हैं वो आपके पहले आ जाती हैं। इसी तरह हमारे पास यहाँ क्या आ जाएगा, N minus summation of X power पहले natural log of one minus P आपके पास आ गया। अब सेकंड स्टेप हमारे पास क्या आ जाता है जी, derivation. We are taking derivation. जब आप डेरिवेशंस लोगे तो आपके पास क्या आ जाएगा, देखें समेशन ऑफ एक्स बाहर है, इसका हमने क्या लेना है, डेरिवेट लेना, डेरिवेशन लेनी। डेरिवेशन लेंगे तो नेचुरल लॉग जो है, नेचुरल लॉग ऑफ पी वो चेंज हो जाएगा one by P and probability of P भी आपके पास आ जाता है, तो वो इज इक्वल्स टू वन हो जाती है, तो वन बाय पी लिखते हैं। तो यहाँ हमारे पास क्या आ जाएगा, वन बाय पी आ गया। इसी तरह plus n minus summation of x and यहाँ आप क्या करोगे, वन माइनस पी आपके पास आ गया एंड माइनस वन भी साथ आ जाता है। जब आप नेचुरल लॉग ले रहे हो, मैं आपको यहाँ एक बारी करके भी बता देती हूँ ताकि आपका ज़रा कॉन्सेप्ट जो क्लियर हो जाए। अच्छा, नेचुरल लॉग ऑफ अगर मैं ले रही हूँ वन माइनस पी, स्टूडेंट आपने जब भी डेरिवेशन ले रहे होते हो ना, आपने एक बारी तो इस फंक्शन को डिवाइड करके लिखना है कि ये हमारे पास आ गया, फिर इस फंक्शन का अगेन डेरिवेशन लेना है, सिर्फ इस फंक्शन का। पहले तो हमने लॉग का लिया ना, अब हम लेना है इस फंक्शन का, तो वो क्या है वन माइनस पी। अब यहाँ हमारे पास क्या आ गया है कि जो वन है वो जब डेरिवेशन से, क्योंकि कांस्टेंट है तो इज इक्वल्स टू ज़ीरो है, क्योंकि डेरिवेशन का रूल है कि हम जब भी कांस्टेंट का लेते हैं वो इज इक्वल्स टू ज़ीरो आता है। बट जब आप इसके लिए लोगे तो हमारे पास माइनस क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा। माइनस वन कैसे आएगा, देखें जब मैं ले रही हूँ डेरिवेशन ऑफ पी ले रही हूँ माइनस पी के साथ, तो माइनस वन को मैं बाहर ले लेती हूँ, बाकी derivation of P and derivation of P जो है वो कैंसिल आउट होकर वन, तो माइनस वन इस वजह से मैं लिख रही हूँ, ठीक है। तो ये जो हमारे पास आ रहा है माइनस वन, ये इस तरीके से आ रहा है। अच्छा, अब स्टूडेंट हमने लास्ट में क्या कर दिया, इक्वेट कर देते हैं इज इक्वल्स टू ज़ीरो, तो हमारे पास क्या आ गया, summation of x p and minus summation, sorry हमारे पास क्या आ गया, n minus summation of x x, हाँ, and one minus p is equals to zero. हमने इक्वेट कर दिया है इज इक्वल्स टू ज़ीरो के। जब आपने इक्वेट कर दिया है तो स्टूडेंट आपके पास जो आंसर मतलब जो आएगा, आपके पास जो वैल्यूज़ आएंगी ये सॉल्व करने से, तो आपके पास क्या आ जाएंगी, one minus p and summation of x minus हमारे पास क्या आ जाएगा, n minus summation of x and p is equals to zero. ये जो नीचे वाला है ये दूसरी साइड पे जाएगा तो इज इक्वल्स टू ज़ीरो हो जाएगा। अब हमारे पास क्या आ गया, आपने इसके साथ भी मल्टीप्लाई करना है, इसके बाद summation of x minus p summation of x minus n minus minus plus, बल्कि पहले पी के साथ आप मल्टीप्लाई करो, n p minus p and summation of x is equals to zero आ गया। इसी तरह हमने सॉल्व करना है, हमारे पास यहाँ क्या आ जाएगा, summation of x minus p summation of x minus n p minus minus plus p summation of x is equals to zero. अब देखिए ये दोनों कैंसिल आउट हो गए, summation of x and minus n p, n p को हम दूसरी साइड पे ले जाएंगे क्योंकि माइनस है तो दूसरी साइड पे जाएगा पॉजिटिव में आ जाएगा। प्रोबेबिलिटी ऑफ पी हमारे पास क्या आ जाएगी, summation of x divided by n mean x bar आ जाएगी। तो ये हमारे पास क्या आ जाता है, which is the maximum likelihood estimator of P, जो कि हमारे पास बर्नौली डिस्ट्रीब्यूशन में थी। तो ये स्टूडेंट यहाँ क्वेश्चन हमारे पास सॉल्व हो जाता है। अगर आपके पास बर्नौली डिस्ट्रीब्यूशन के क्वेश्चन आ जाते हैं तो आपने ऐसे सॉल्व करना है। इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम poisson distribution के लिए करेंगे। I hope student आपको मेरा लेक्चर पसंद आया होगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।